नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम Continuity Tester बनाएंगे, वो भी एकदम कम प्राइस में और ज़्यादा दिन तक चलने वाला। तो आइए देर न करते हुए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ क्या देखिए, ये मैं लिया हूँ 10 एम एल का सिरिंज और इसका आगे का नीडल निकाल देना है, फेंक देना है। ये 10 एम एल का दो सिरिंज लेना है और ये साइकिल का जो पहिए में तिली लगता है उसको मैं लिया हूँ। अगर आपके पास तिली नहीं मिलता है तो आप कोई भी इतना पतला लोहा जो आपका यहाँ इसमें आसानी से घुस जाए, इतना पतला लोहा आपको ले लेना है। तो आइए अब हमें यहाँ से इसको इतना बड़ा कट करना पड़ेगा। तो कट करने के लिए हमें प्लास की ज़रूरत पड़ेगी। तो प्लास को देखिए यहाँ से तो कटेगा नहीं, यहाँ से इसको काटने के लिए, यहाँ रॉड काटने के लिए प्लास में स्पेशल जगह दिए रहते हैं, यहाँ आपको लगाना है और जहाँ से काटना है देखिए यहाँ लगा के अभी थोड़ा जोर लगाना पड़ेगा। यहाँ इसे थोड़ा जोर लगाएंगे, देखिए कट गया। ठीक इसी तरह का एक दूसरा भाग भी हम यहाँ इतना बड़ा ही काट लेते हैं। तो दोस्तों देखिए इतना बड़ा बड़ा मैं दो भाग यहाँ काट लिया। अब क्या करना है, इसका जो एक सामने वाला भाग, एक किसी और का एक भाग फाइल से इसे इस तरह से हमको थोड़ा सा ये नुकीला बना लेना है। जल्दी घिसेगा नहीं, लेकिन धीरे धीरे इसको मैं नुकीला बना लेता हूँ। तो काटने के बाद देखिए यहाँ जो भी हमारा यहाँ इधर उधर थोड़ा सा हाथ में लगने लायक था उसको मैंने इस रेती से रगड़ के और यहाँ गोल कर दिया। अब ये पूरा अच्छी तरह से साफ हो गया है। अब हमें क्या करना है, हमें लेना है एक buzzer. ये 5 बोल्ट का buzzer है और देखिए इसमें buzzer में जो बड़ा वाला लेग होता है ये प्लस होता है और छोटा वाला जो लेग होता है ये माइनस होता है। ये ले लेना है और एक लेना है आपको एलईडी। आप एलईडी किसी भी कलर का ले सकते हैं, लाल, हरा, आपको जो अच्छा लगे, लेकिन मेरे पास ये आरजीबी एलईडी है। और इसका देखिए ये बड़ा वाला प्लस होता है और छोटा वाला माइनस। तो हमको क्या करना है, यहाँ इसका प्लस और इसका प्लस दोनों यहाँ एक साथ हमको ऐसे जोड़ना है। तो इसको जोड़ने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ इस एलईडी को थोड़ा इसे मोड़ देते हैं। देखिए इस मोड़ देंगे और यहाँ ऐसे लगा के हम इसको यहाँ सोल्ड कर देंगे। तो अभी दोस्तों देखिए यहाँ buzzer का प्लस और एलईडी का प्लस दोनों एक साथ जोड़ दिया गया और buzzer का माइनस और एलईडी का माइनस दोनों को एक साथ जोड़ दिए हैं। तो दोस्तों अब इसका जो बढ़ा हुआ भाग है इसको हम यहाँ से काट देते हैं, दोनों साइड का यहाँ काट देते हैं। अब यहाँ ध्यान देना है कि हमारा ये प्लस है और ये माइनस है। अब हमें लेना है एक वायर, वायर कॉपर वायर लेना है पतला। तो पतला मेरे पास देखिए स्पीकर का एक ख़राब कॉयल है, इसी में से मैं निकाल रहा हूँ यहाँ। तो यहाँ इतना बड़ा मैं पहले यहाँ काट लेता हूँ।
तो दो वायर हमें कॉपर के इतना छोटा छोटा हमको ये काट लेना है। अब काट के यहाँ इसका, इसके एक पॉइंट पे हमको एक वायर हमें जोड़ना है। इस तरह से यहाँ हम जोड़ देते हैं इसको। देखिए यहाँ एक साइड में छोटा वाला वायर पहले हमें जोड़ना है, तो यहाँ छोटा वायर हम जोड़ लेते हैं। यहाँ छोटा वायर जोड़ने के बाद अब हमें यहाँ इसका जो प्लस है, तो यहाँ प्लस हमारा इधर वाला था, इस प्लस पे हमको यहाँ ऐसे ये जोड़ देना है। इस तरह से देखिए प्लस पे हमें जोड़ देना है। अभी हमारा प्लस ये हो गया। अब एक वायर जो हम लिए हैं दूसरा वाला, इसके माइनस पे हमें जोड़ लेना है। दोस्तों ये माइनस पे जोड़ के हमें अब सेल के, इस सेल के माइनस पे यहाँ हमको जोड़ना है। तो जोड़ देते हैं यहाँ सेल पे कि इस तरह से बैटरी का जो ये बराबर वाला हिस्सा होता है ये माइनस होता है और जो उभरा हुआ हिस्सा है ये प्लस है। तो हमको माइनस पे यहाँ ऐसे जोड़ देना है। अब हम यहाँ सिरिंज का ये वाला निकाल देते हैं और निकाल के यहाँ इसको ऐसे डालेंगे यहाँ। देखिए इस तरह से, जिसमें जो मेरा होल है ये, इस होल में इस रॉड को चले जाना है। तो यहाँ मैं लगा लेता हूँ इसमें। देखिए रॉड को यहाँ इस तरह से लगा लेने के बाद अब हम यहाँ इस सेल को यहाँ इसे लगा देंगे। लेकिन उससे पहले यहाँ हमें एक वायर जोड़ना होगा प्लस पे। तो एक ले लेते हैं वायर। मैं, मैं एक छोटा वायर यूज कर रहा हूँ, आप अपने ज़रूरत के हिसाब से एक मीटर के आसपास भी आप ले सकते हैं। तो यहाँ देखिए यहाँ प्लस वाले पे हमको वायर ये जोड़ लेना है। अब हम चलेंगे यहाँ ये दूसरा वाला पाइप, इसका भी ये निकाल देते हैं। तो दोस्तों हमें एक और छोटा सा वायर इस तरह से ले लेना है, ये कॉपर वायर, और इस कॉपर वायर को लेके हम यहाँ इस रॉड पे यहाँ जोड़ देंगे। यहाँ पे जोड़ लेने के बाद अब हमें इस सेल का जो पॉजिटिव है, ये प्लस वाला जो है, इस वायर को हमें प्लस पे यहाँ ऐसे जोड़ देना है। तो इस तरह से यहाँ प्लस पे यहाँ जोड़ देना, इस रॉड में एक जोड़ देना है। अब हमारा जो ये वायर है, इस वायर को हमें यहाँ माइनस पे इसे जोड़ देना है। इसे माइनस पे जोड़ने के बाद अब हमें इस रॉड को इसके अंदर यहाँ डालना होगा। तो आइए हम डाल लेते हैं रॉड को। देखिए यहाँ रॉड डालने के बाद हमें इस सेल को ऐसे थोड़ा राउंड राउंड घुमा के ऐसे ऐसे डालना है। देखिए यहाँ तक ये पड़ गया। अब दोस्तों तार तो हिलेगा, क्योंकि ये तार यहाँ जब हमारा ऐसे हिलेगा तो इसके लिए हमें क्या करना है, ये जो हमारा निकला है यहाँ से हम इसको काटेंगे, यहाँ से इसको काटेंगे, काट के निकाल लेते हैं हम। देखिए दोनों में से इसको मैंने काट लिया, इस तरह से आपको भी काट लेना है। और इस एक को लेके यहाँ देखिए इस तरह से यहाँ ये ऐसे दबा देंगे हम। अब हमारा वायर भी नहीं हिलेगा और सेल भी नहीं हिलेगा, ठीक है। और ये दूसरा वाले में भी हमको इसी तरह से ऐसे यहाँ फिक्स कर देना है। तो दोस्तों यहाँ अब इतना करने के बाद देखिए अभी हमारा जो buzzer बजेगा वो आवाज़ नहीं करेगा। तो क्या करना है, यहाँ एक छोटा सा मैं होल कर दे रहा हूँ यहाँ पे।
देखिए इस तरह से यहाँ होल कर दे रहा हूँ और एक होल हम यहाँ कर देंगे। तो दोस्तों अब देखिए यहाँ मेरा Continuity Tester बनके कंप्लीट हो गया है। देखिए यहाँ buzzer की भी आवाज़ आ रही है और हमारा इंडिकेटर भी यहाँ बता रहा है, आप देख सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ मेरा ये Continuity Tester बनके तैयार हो गया है, लेकिन अब एक प्रॉब्लम यहाँ आई है कि हमारा जो रॉड है ये हिल रहा है। तो हमें क्या करना है, रॉड को ऐसे यहाँ पे फेविक्विक से हमें इस तरह से यहाँ जाम कर देना है। देखिए यहाँ ये जाम हो गया और दूसरे वाले को भी इस तरह से हमें ये जाम कर देना है फेविक्विक से। यहाँ देखिए ये भी हमारा जाम हो गया। तो हमने दोनों को फेविक्विक से चिपका दिया। अभी देखिए हमारा ये हिल नहीं रहा है। तो अब आइए हम इससे कंपोनेंट को चेक करके आपको दिखाते हैं। दोस्तों इस टेस्टर की मदद से continuity में जितने भी पार्ट टेस्ट होते हैं सबको आप टेस्ट कर सकते हैं। तो आइए मेरे पास कुछ कंपोनेंट हैं, मैं इनको आपको चेक करके दिखाता हूं। सबसे पहले हम इस डायोड को चेक करते हैं। देखिए यहाँ दोनों प्राण लगाएंगे, देखिए यहाँ बीप की आवाज़ दे रही है और हमारा इंडिकेटर भी जल रहा है। डायोड को हम पलट देते हैं, यहाँ देखिए फिर भी बीप की आवाज़ दे रही है, यानी हमारा डायोड जो है शॉर्ट है। अब हम दूसरा डायोड लेते हैं, देखिए यहाँ बीप की आवाज़ आ रही है, डायोड को हम ऐसे पलट लेते हैं, ये हमारा डायोड सही है। अब यहाँ इससे आप रेजिस्टेंस, जो कम वैल्यू के रेजिस्टेंस है उनको भी आप टेस्ट कर पाएंगे। जैसे यहाँ देखिए भाग रहे हैं, हाँ देखिए यहाँ ये रेजिस्टेंस को भी चेक कर लेंगे। अगर कैपेसिटर है तो कैपेसिटर का भी हम यहाँ चेकिंग कर लेंगे कि ये शॉर्ट या काम कर रहा है या नहीं। देखिए जैसे यहाँ आप ध्यान दीजिएगा, देखिए कुछ नहीं बोला और हम कैपेसिटर को यहाँ पलट देते हैं। अब यहाँ देखिएगा, देखिए इंडिकेटर जल के हमारा फिर बुझ गया, यानी ये चार्जिंग डिस्चार्जिंग ले रहा है। देखिए इस तरह से इससे हम स्पीकर को भी चेक कर सकते हैं। स्पीकर के दोनों पॉइंट पे हमको यहाँ इसे लगाना है। देखिए इंडिकेटर भी जल रहा है और हमको बीप की आवाज़ भी मिल रही है। अब इससे हम कोई वायर है आपका, जैसे वायर ख़राब हो गया, आपको पता नहीं है कि ये ख़राब है या सही है, तो कैसे टेस्ट करेंगे। यहाँ एक तार यहाँ लगाएंगे इस प्लग के एक पॉइंट पे और यहाँ इसमें इस तरह से देखिए यहाँ बीप की आवाज़ आपको मिलेगी और इंडिकेटर भी बताएगा, इसमें दूसरे वाले में नहीं बताएगा। लेकिन यहाँ जब फिर दूसरे वाले पे लगाएंगे हम और यहाँ फिर इस पे लगाएंगे, देखिए यहाँ फिर इंडिकेटर हमारा जल रहा है, बीप की आवाज़ भी आ रही है, जबकि दूसरे पे नहीं है। इस तरह से आप बहुत ही कम खर्चे में Continuity Tester बना के और तमाम पार्ट को चेक कर सकते हैं, वो भी ये बहुत लंबे समय तक आपका साथ देगा, जल्दी से ये ख़राब होने वाला नहीं है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।